इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता दें इसरेल की सेना ने लेबिनान में एक सुरंग को नश्ट करने का बहुत बड़ा दावा किया है बताये तो यह जा रहा है कि सुरंग साड़े तीन किलोमेटर लंबी थी और लेबिनान से सीरिया तक जा रही थी IDF के मुताबेक सुरंग का इस्तेमाल हत्यारों की तसकरी के लिए किया जाता था तो बहुत बड़ी खबर आपको बता दे इस्रेल की सेना ने लेबनान में सुरंग को नश्ट किया है ये तस्वीरे आप देख पारें सुरंग की बताये तो ये जा रहा है कि ये सुरंग साड़े तीन किलोमेटर लंबी थी और लेबनान से सीरिया तक जा रही थी IDF के तरफ से ये भी दावा किया जा रहा है कि सुरंग का इस्तेमाल हत्यारों की तसकरी के लिए किया जाता था और इस्तेमाल के बाद बदले की आग में जलवे इस्तेमाल ने बेरूत को बारूत का धेर बना दिया है लेबनान में इस्तेमाल का ग्राउंड ओपरेशन तेज हो गया है इस्तेमाल की सेना ने पिछले चार दिनों में लेबनान पर साबर तोड काई हमने किये हैं आसुबे से ही बेरूत के दक्षणी उपनगरों में धमाकों की आवाजे सुनाई दे रही हैं ये हमला तब हुआ है जब इस्रेली सेना ने बेरूत के दक्षणी उपनगर के निवासियों को क्षेतर छोड़ने की चेताब नहीं दी इस्रेल की सेना का ये दावा है कि वो हिजबुल्ला की मारतों पर हमला कर रही है तो लिबनान में इस्रेल का ग्राउंड ओपरेशन लगातार जारी है बेरूत में सुबे से ही यहां पर धमाके हो रहे हैं चार दिन में हिजबुल्ला के धाई सो लड़ाके धेर किये गए हैं, इसरेल की तरफ से बहुत बड़ा दावा किया जा रहा है और इस बीच आपको बता दे, इरान के सुप्रीम लीजर ने तहरान की ग्रैंड मस्जुद से इसरेल के खिलाफ ऐसे युद्ध का एलान किया है, जिससे पूरी दुनिया में खल बली मच गई है खाम ने इने अरब देशों को एक जुट होकर इसरेल पर धावा बोलने की बारूदी तक्रीर कर दी है, उदर अमेरिका और इसरेल ने इरान को दहलाने का कोड B61 बना लिया है खाम आमरीका और अमरीका है और ने खाम आमरीका है भी जारेल के खाने अडिया खाने का लियाँ जडिया आम आमरीका आमरीका असलाम आलेकूं वरहमत ल्लह क्या इसराइल बनाम अरब वर्ड युद शुरू हो चुका है अली खामने के खेमे में जुड़ गई बाईस आर्मी अब अमेरिका तक पहुँचेगी युद की चिंगारी युद द्रासदी का एक नया अध्याय शुरू हो चुका है लेबनान में जो बारूद बरस रहा है जैसी बरबादी घासा में दिख रही है जितनी तबाही अब तक होई वो सिर्फ ट्रेलर है क्योंकि अब महा युद में महा शक्तियों का आना तै हो चुका है इरान के सुप्रीम लीडर ने ऐसे युद को भड़का दिया है जिसका अंध क्या हो सकता है इसकी कोई भी कल्पना नहीं कर सकता इरान के सुप्रीम लीडर ने इसराईल के खिलाफ खुद हत्यार उठा लिया है राइफल दिखाकर खामनेई ने नेतनियाहू को धमकी दी है कि इसराइल धर्ती के नक्षे से गायब हो जाएगा सुप्रीम लीडर के बारूदी भाशन के बीच तहरान में इसराइल की परबादी की कस्मे खाई गई है नसरला और एसमराइल खानिया की तस्वीरों की प्रदर्शनी लगा कर एरान ने इसराइल से हार पार की जंग का इलान कर दिया है बर असास इच गानून बेनलमलली हग नदारत बे मिल्लत लुबनान बेहजब लुबनान इतरास कुने कि चरा शुमा अज़ खज़ अज़ खियाम मर्दों फलस्तीन हमायत कर दीद वजिफे उनहास पायत मी करदें इनके हम होक्म इसलामी हम कानून अगली हम तेरान की ग्रैंड मस्जिद से उठा युद का ये उनमाद खाड़ी मुल्कों को तहलाने जा रहा है ये हुंकार ये लल्गा सिर्फ इसराइल भर के लिए नहीं है धमकी अमेरिका को है युरोग के उन देशों को है जो इसराइल के साथ हैं और इसराइल को हत्यार दे रहे हैं जो इसराइल के लिए युद के अखाड़े में हैं जिनके पास एटम बम है यानि इरान इसराइल टकराओ अब दो देशों का युद नहीं रहा ये महा युद्ध है जिसमें एक तरफ इसराइल है तो दूसरी तरफ पूरा अरब वर्ड तेहरान की गल्यों से इसराइल की बर्बादी तक जंग का ऐलान हुआ है इरान के सुप्रीम लीडर खामने ने खुल लम खुला बता दिया है कि इसराइल का वजूद मिटाने तक युद्ध होगा जिसमें सभी अरब देश इरान के साथ होंगे खुला सब्सक्रण ह población girर खामने जम्हां ठालान के सकती का राथ से वजुद आरान शीवा हाई दुश्मन दर किशपर हाई मुक्तलिफ हैस्ट मगर कितने देश कौन कौन है जो सूपर पावर अमेरिका से लड़ने का दम रखता है कौन है जो एटमी पावर से युद्ध करने की जुरत दिखाएगा खामने ने जो लिस्ट बनाई है वो बहुत लंबी है उसमें कई चौकाने वाले देशों के भी नाम शामिल है लेकिन अमेरिका का अलग ही वार प्लैन है इस्राइल को दुश्मन मानने वाले कई अरब देश हैं लेकिन युद्ध का जोकिम वो भी नुकलियर वार का सारा मामला यहीं पस रहा है खैर अभी एरान के सुप्रीम लीडर का वो बयान सुनिए जिसमें उनोंने इस्राइल पर हमले को जायस ठहराया है खामने ने नसरल्ला और हानिया की मौत को शहादत बताया है धमकियों के साथ खामने के भाशन में खाफ भी दिखाई दिया इरान को डर है कि इसराइल उसके परमानों अटे और तेल के कुएं जलाए जा रहा है इस पूरे ओपरेशन का प्लान अमेरिका और इसराइल मिलकर बना रहे है यूकलियर साइट पर हमला होने के हालात में आर पार का युद्ध होगा जिसके लिए इरान के सूपरिम लीडर सभी अरब देशों से एक जंडे के नीचे आने की अपील कर रहे है आला कि ये काम इतना आसान नहीं है कई अरब देश सूपर पावर अमेरिका के इशारे पर चलते हैं कुछ अरब देश तो अमेरिका के रहमो करम पर ही पलते हैं खाड़ी में मवजूद अमेरिका के सैन अड़े और हत्यार इन देशों को तहलाने के लिए काफी है तो फिर इरान के साथ कितने मुल्कों की असल पावर है? अरब लीग का जणड़ी बरदार कहा जाने वाला सौधी अरब किस तरफ है? सौधी अरब और इरान की कट्टर दुश्मनी है खाड़ी मुल्कों में सौधी अरब अमेरिका का सबसे बड़ा सही होगी है सौधी अरब इसराइल का विरोध तो करता है लेकिन युद्ध में अमेरिका के खिलाफ सौधी अरब का उतरना लगभग नाममकिन है इसी तरह की उलज़न सेयुक्त अरब अमिरात और कुवैत, कतर और उमान जैसे देशों की भी है जो फिलिस्तीन और लेबनान के हमायती तो हैं लेकिन अमेरिका से दुश्मनी मोल नहीं ले सकते हैं तो आखिर बच्चा कौन जो इरान के साथ युद्ध में आ सकता है अरब लीग में 22 देश गिने जाते हैं जिन में से कई सुमालिया, सुडान और जुबूती जैसे हैं जिनके खुद के घर जल रहे हैं ऐसे ही खामने के बुलावे पर अफगानिस्तान और यमन जैसे तबाह हो चुके मुल्क लड़ाई में शामिल होंगे कहना मुश्किल है इसराईल के खिलाव एरान के धर्म युद्ध में पूरी दुनिया के मुस्लिम बहूल देश गूदने जा रहे हैं फिरहाल जिन देशों ने खुल करके इसराईल का विरूद किया है वो उंगलियों पर गिने जा सकते हैं इसराईल से युद्ध के लिए सबसे जादा फड़ फड़ाता तुर्की दिखाई दे रहा है राश्रपती एर्दोआन ने इसराईल को परबाद करने की धंकी भी दे रखी है तुर्की के पास युद्ध का पासा पलटने का धंकी है तुरकी नेटव पॉर्टसेश का सदस्य है जिसके इंकेलिक एर बेस पर अमेरिका के 50 अटम बम तैनाथ हैं तुरकी में रखे अटम बम को B61 नुप्लियर वार हेट कहा जाता है अमेरिका ने तुरकी में रखे अटम बम को अपग्रेड भी कर दिया है तुर्की अमेरिका से मिले F-16 जेट से इन एटम बमों का इस्तेमाल करने की ताकत रखता है हलांकि यूक्रेन और रूस युद्ध की टेंशन के बाद से अमेरिका ने तुर्की को हत्यारों के सप्लाइ ठप कर दी है तुर्की को F-35 जेट और मिसाइल की डिलिवरी रोकने का फैसला अब इसराइल के हक में जा सकता है तुर्की के अलावा इसराइल विरोधी मिस्र है जो फिलहाल युद्ध की बजाए शांती की राह पर दिख रहा है झाल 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 युद्धर झाल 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 झाल